Hello everyone, welcome to my channel. I am Paniksha Bhardwaj. तो आज के लेक्चर में हम Class-8 की एसएसटी की Geography का चैप्टर नंबर 4 that is Agriculture, इसके हम एक्सरसाइज पोर्शन जो है वो करेंगे। इससे पहले मैंने इस चैप्टर से रिलेटेड 3 वीडियोस जो है वो अपलोड कर दी हैं, तो जिन्होंने नहीं देखा है तो मैं यही सजेस्ट करूँगी पहले वो चैप्टर की रीडिंग जो है वो कंप्लीट देख लें, उसके बाद जो है वो ये वीडियो आके देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको फर्स्ट जो क्वेश्चन दिया है इसमें आपको कुछ पार्ट्स दिए हैं आगे, ठीक है, इन पार्ट्स को आपको एक्सप्लेन करना है। तो फर्स्ट जो आपको पूछा है what is Agriculture, Agriculture क्या है। मैं इसके बारे में पहले भी डिस्कशन कर चुकी थी, जो आपकी लास्ट वीडियो रही थी उसके बीच में मैंने डिस्कशन करा था। तो स्टार्ट ही कर देते हैं। देखिए what is Agriculture. Agriculture एक प्राइमरी एक्टिविटी है, प्राइमरी यानी कि सबसे पहली एक्टिविटी है जिसमें हम क्या करते हैं, क्रॉप्स को, वेजिटेबल्स को, फ्रूट्स को, फ्लावर्स को क्या करते हैं, ग्रो करते हैं, उगाते हैं एंड लाइव स्टॉक को रियर करते हैं। लाइव स्टॉक को रियर करने का मतलब कि जानवरों को, पशुओं को क्या करते हैं, उसका पालन पोषण करते हैं। अब इसको फार्मिंग के नाम से भी जाना जाता है। सेकंड जो है name the factors influencing Agriculture. Agriculture जो है वो कौन-कौन से फैक्टर्स में जो है वो की जा सकती है, यानी कि कौन-कौन से फैक्टर्स चाहिए Agriculture के, अ, को करने के लिए। तो जो वो फैक्टर्स जो कि इन्फ्लुएंस करते हैं Agriculture के लिए वो है आपका सॉइल, क्लाइमेट, पॉपुलेशन, टोपोग्राफी। ठीक है, ये जब मैंने चैप्टर की रीडिंग आपको कंप्लीट करवाई थी ना, उसमें मैंने ये कंप्लीटली जो है वो आपको समझाया था। Now what is shifting cultivation, what are its disadvantages. तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन को स्लैश एंड बर्न Agriculture या कल्टीवेशन के नाम से भी जाना जाता है। ये एक तरह की फार्मिंग होती है जिसमें क्या किया जाता है, एक लैंड प्लॉट को, प्लॉट ऑफ लैंड को क्लियर किया जाता है, उसके पेड़ों को काट कर एंड उसको जो है वो जला दिया जाता है, वहाँ पे एरिया को जला दिया जाता है। जो एशेज वहाँ से निकलती है उनको जलाने के बाद उस ऐश को मिक्स किया जाता है सॉइल के साथ और क्रॉप्स वहाँ पे ग्रो कर दिए जाते हैं। जब after the land has lost, जब वो अपनी लैंड, वो लैंड जो प्लॉट ऑफ लैंड था, अपनी फर्टिलिटी को, अपनी उपजाऊ ज-, को, अ, फर्टिल-, फर्टिलिटी को क्या करता है, ख़त्म कर देता है, तो उसको क्या है, छोड़ दिया जाता है और फार्मर जो है वो अगले न्यू प्लेसेस पे क्या करते हैं, मूव ऑन कर देते हैं। अब इस शिफ्टिंग कल्टीवेशन, कल्टीवेशन की वजह से क्या क्या नुकसान जो है वो डिसएडवांटेजेस जो है वो फेस करने पड़ सकते हैं। तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन की वजह से फॉर डिफॉरेस्टेशन होता है, fertility of a particular land जो है वो ख़त्म हो जाती है, सॉइल इरोजन होता है, ठीक है, डिफॉरेस्टेशन होगा तो ऑटोमेटिकली सॉइल इरोजन भी देखने को मिलेगा। ट्रीज़ को बर्न किया जाता है जिसकी वजह से एयर पोल्यूशन होता है। Insufficient cultivation of crops for a large population, एक स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड लिया जाता है जहाँ पे आपकी शिफ्टिंग कल्टीवेशन की जाती है। जब स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड में कल्टीवेशन की जाएगी तो लार्ज पॉपुलेशन जो है वो उसके लिए इनसफिशिएंट, अ, क्रॉप्स जो है वो ग्रोन होंगी, ठीक है, तो इसलिए ये इसके कुछ डिसएडवांटेजेस थे। नाउ फोर्थ आ जाता है व्हाट इज़ प्लांटेशन Agriculture. तो प्लांटेशन Agriculture जो है ये एक टाइप है कमर्शियल फार्मिंग की, जिसमें क्या है, ओनली अ सिंगल क्रॉप, सिर्फ एक क्रॉप जो है, जैसे टी हो गया, कॉफ़ी हो गया, शुगर केन हो गया, बनाना हो गया, कैश्यू हो गया, रबर हो गया, कॉटन हो गया, ये क्या किया जाता है, ग्रो किया जाता है। इसको, इस क्रॉप को ग्रो करने के लिए, इन क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए लेबर जो है, मजदूर जो है वो बहुत ज़्यादा चाहिए होते हैं और कैपिटल जो है वो भी क्या होती है, बहुत ज़्यादा, मतलब पैसा जो है वो भी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है।
The product is processed on the farm itself और नियर बाय फैक्ट्रीज। ये जो प्रोडक्ट यहाँ पे प्रोड्यूस किए जाते हैं या तो ये फॉर्म में खेत में ही किए जाते हैं, प्रोडक्शन इनकी की जाती है, या फिर ये नियर बाय फैक्ट्रीज के थ्रू जो है वो इनकी हेल्प कर, की जा सकती है। अब आपको ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, थोड़ा सा मिसप्रिंट है, आप, अ, क्वेश्चन जो है वो बुक से कर लीजिएगा। Name the three fibre, not three, name the fibre crops and, uh, name the climatic conditions required for their growth. ठीक है, आपको क्या बताना है, फाइबर क्रॉप्स कौन कौन सी होती है और आपको कंडीशंस, क्लाइमेटिक कंडीशंस बना, बतानी है कि उन फाइबर क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए कौन कौन सी क्लाइमेटिक कंडीशन जो है वो फेवरेबल होती हैं। तो फाइबर क्रॉप्स आपके पास आ जाती हैं। फाइबर क्रॉप्स कौन सी क्रॉप्स होती हैं जिसमें क्या होता है, जिससे आपके कपड़े, टेक्सटाइल बनते हैं, आपके, अ, मैट्स बनते हैं, बोरे बनते हैं, रोप्स बनते हैं। ठीक है, तो, अ, कौन सी हैं वो, वो है आपकी जूट एंड कॉटन। ये दो फाइबर क्रॉप्स हैं। अ, इनकी ग्रोथ के लिए यानी कि जूट की ग्रोथ के लिए एलुवियल सॉइल चाहिए, सॉइल जो वो एलुवियल होनी चाहिए, टेम्परेचर जो है वो हाई होना चाहिए, बारिश जो है वो भी तेज ज़्यादा चाहिए, as well as humid climate चाहिए। ठीक है, उसकी ग्रोथ के लिए, किसकी, जूट की। और अगर आप कॉटन की बात करेंगे तो कॉटन में हाई टेम्परेचर चाहिए, रेनफॉल जो है वो कम चाहिए, 210 दिन तक जो है वो बारिश वहाँ नहीं होनी चाहिए, फ्रॉस्ट फ्री डेज यानी कि बर्फ़ या, अ, वहाँ पे आप बोल सकते हैं, अ, अ, ओस वगैरह नहीं पड़नी चाहिए। ठीक है, फिर उसके बाद जो है सनशाइन, अ, जो है वो ज़्यादा चाहिए ताकि उसकी प्रॉपर ग्रोथ जो है वो की जा सके। आगे आपको टिक द करेक्ट आंसर्स है, यहाँ पे मैंने सिर्फ आंसर्स लिखे हैं, बुक पे आपको जो है वो ऑप्शंस भी साथ में मिलेंगे तो आप वहाँ से अच्छे से देख के कर लीजिएगा। हॉर्टिकल्चर का मतलब क्या होता है, growing of fruits and vegetables, vegetables और फ्रूट्स की क्या करनी, ग्रोथ कर, मतलब उनको उगाना। इसमें फ्लावर्स भी आ जाता है आपका। गोल्डन फाइबर रेफर्स टू, जो जब मैंने आपको मेजर क्रॉप्स में जूट के बारे में बताया था तो मैंने आपको वहाँ बताया था कि जूट को जो है वो गोल्डन फाइबर के नाम से भी जाना जाता है, बिकॉज जूट का जो थ्रेड है वो गोल्डन कलर का होता है, दैट्स वाई। अब कॉफ़ी का जो लीडिंग प्रोड्यूसर है वो कौन सा है, वो है आपका ब्राज़ील। ओके, अब आपको आगे पूछा है third question, give reasons why, answer दीजिए ऐसा क्यों है। तो इंडिया जो है, इंडिया के अंदर Agriculture जो है वो एक प्राइमरी एक्टिविटी है। प्राइमरी का मतलब ही फर्स्ट होता है, तो सबसे पहली एक्टिविटी क्यों है? Agriculture जो है वो प्राइमरी एक्टिविटी है मैनी रीजन्स, इंडिया के बहुत सारे रीजन्स में, बिकॉज इंडिया की जो लैंड है वो बहुत फर्टाइल है और वो फेवरेबल है Agriculture के लिए। ठीक है, खेती बाड़ी करने के लिए जो है वो फेवरेबल है। Two third of the Indian population, maximum sixty to sixty five percent population जो है वो टोटली डिपेंड है Agriculture के ऊपर। दिस इज़ मेनली बिकॉज, ये इस वजह से है क्योंकि ज़्यादातर लोग जो हैं उनके अंदर लिटरेसी रेट कम है, यानी कि पढ़े लिखे नहीं हैं। हेंस इंडिया जो है वो एक डेंसली पॉपुलेटेड कंट्री है जहाँ पे प-, प्रोडक्शन जो है वो ज़्यादा चाहिए ताकि लोगों की नीड्स को फुलफिल किया जा सके। ठीक है, नेक्स्ट आपको पूछा है different crops are grown in different regions. तो जो डिफरेंट क्रॉप्स है वो अलग अलग रीजन्स के ऊपर जो है वो क्यों ग्रोन की जाती हैं, एक ही रीजन के अंदर सारी क्रॉप्स क्यों नहीं ग्रो की जाती? बिकॉज इसके जो है वो पीछे क्या रीज़न है, growing the crops depend on factors such as, जो क्रॉप्स को जब ग्रो किया जाता है ना तो वो डिपेंड करता है कुछ फैक्टर्स के ऊपर।
जैसे हम देखेंगे वहाँ की सॉइल कैसी है, ठीक है, लोगों की डिमांड किस चीज़ की है, उसी चीज़ की प्रोडक्शन की जाएगी। क्लाइमेट वहाँ का कैसा है, किसी भी सॉइल के लिए क्लाइमेट जो है वो बहुत ज़्यादा, अ, फेवरेबल रहता है, वहाँ का क्लाइमेट वैसा होना चाहिए किसी भी क्रॉप को ग्रो करने के लिए, ठीक है। उसके बाद रेनफॉल वहाँ कितनी हो रही है, टेक्नोलॉजी और लेबर वहाँ पे कितनी अवेलेबल है, तो ये कुछ फैक्टर्स रहते हैं जिसकी वजह से क्रॉप्स जो हैं, डिफरेंट क्रॉप जो है वो डिफरेंट रीजन्स के अंदर जो है वो ग्रो की जाती है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है डिस्टेंस, अ, यहाँ पे मैंने क्वेश्चन नंबर थर्ड लिखा है, it's not question number third, it's question number four, ठीक है। Distinguish between the following primary activities and tertiary activities, ये फर्स्ट पार्ट है और सेकंड पार्ट है इसका subsistence farming and intensive farming. अब हम प्राइमरी एक्टिविटीज़ पहले देखेंगे तो it involves the extraction and production of natural resources. मैंने आपको स्टार्टिंग में ही चैप्टर में पढ़ाया था, हमारे पास तीन तरह की एक्टिविटीज़ होती हैं, primary, secondary and tertiary. Primary में आपका रॉ मटेरियल तैयार किया जाता है, सेकेंडरी में मैन्युफैक्चर किया जाता है, ठीक है, और टेरिशरी में सर्विस प्रोवाइड की जाती है, ये याद रखिएगा। तो टेरिशरी एक्टिविटी का, अ, सॉरी, प्राइमरी एक्टिविटी में जो है आपका यहाँ पे एक्सट्रैक्शन और प्रोडक्शन की जाती है नेचुरल रिसोर्सेज की, मिनरल्स वगैरह को एक्सट्रैक्ट किया जाता है और Agriculture जो है वो की जाती है नेचुरल प्रोसेस के थ्रू। ये हमें रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है। एग्जाम्पल इसमें आ जाता है Agriculture, माइनिंग हो गया, फिशिंग हो गया, एनिमल हस्बेंड्री हो गया, ठीक है, फॉरेस्ट्री हो गया, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं आपके प्राइमरी एक्टिविटीज़ के। अब हमारे पास आ जाता है टेरिशरी एक्टिविटीज़। तो टेरिशरी एक्टिविटीज़ में no production of good is involve, यहाँ पे इन, अ, प्रोडक्शन नहीं की जाती है सामान की, यहाँ पे प्रोडक्शन नहीं की जाती है, यहाँ पे सिर्फ सामान को कच्चे, जो कच्चा सामान होता है उसको तैयार किया जाता है। अब आगे क्या बताया है, अ, सॉरी not, अ, तैयार किया जाता है, वो सेकेंडरी सेक्टर में होता है। यहाँ पे क्या है आपका कि चीज़ें जो हैं वो बनी हुई चीज़ें जो हैं उनकी आगे सर्विस प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। ये तभी यहाँ पे इन्होंने बोला है टेरिशरी सेक्टर के अंदर किसी भी गुड्स को जो है उसको प्रोड्यूस नहीं किया जाता है, और ये जो है आपका टेरिशरी सेक्टर जो है आपका ये सर्विसेज और सपो-, सर्विसेज प्रोवाइड करता है एज वेल एज प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर को सपोर्ट देता है, हेल्प करता है इनकी। एग्जाम्पल्स इसमें कौन सी आ जाएंगी आपकी, banking and transport services, communication भी आ सकता है, इंश्योरेंस कंपनीज भी आ सकती हैं, ठीक है, जो आपको डोर टू डोर जो है वो क्या करती हैं, सर्विस प्रोवाइड करती हैं। नेक्स्ट आपका आ जाता है subsistence farming and intensive farming. पहले हम सबसिस्टेंस फार्मिंग देखेंगे, फिर हम इंटेंसिव फार्मिंग देखेंगे। तो सबसिस्टेंस फार्मिंग जो है वो एक तरह, एक टाइप है फार्मिंग की, जिसमें फार्मर जो है वो अपनी बेसिक नीड्स को, अपनी फैमिली की बेसिक नीड्स को फुलफिल करने के लिए क्या करता है, Agriculture करता है। Cultivation of crops is done by for personal consumption. यहाँ पे जो क्रॉप्स की प्रोडक्शन की जाती है वो पर्सनल कंजम्पशन के लिए की जाती है, यानी कि अपने खाने पीने के लिए, अपने गुजर बसर के लिए जो है वो की जाती है। इसमें टेक्नोलॉजी जो है वो लो लेवल की यूज़ होती है और household labour to produce a small output, ठीक है, घर के लोग ही, यानी कि घर के लोगों के द्वारा ही सामान का यूज़ किया जाता है या घर के लोग जो हैं वो हे-, हेल्प करते हैं फार्मिंग एक्टिविटी में, ठीक है, और जिसकी वजह से उनको एक छोटा सा रिजल्ट जो है वो मिलता है। अब हम इंटेंसिव फार्मिंग को देखेंगे तो इंटेंसिव फा-, अ, सबसिस्टेंस Agriculture जो है इसमें क्या होता है, जो फार्मर है वो स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड को क्या करता है, कल्टीवेट करता है सिंपल टूल्स और मोर लेबर का यूज़ करके, ठीक है। सिंपल टूल यानी कि आप ट्रेडिशनल टूल्स भी बोल सकते हैं, ठीक है, इनका यूज़ करके और ज़्यादा लेबर का यूज़ करके क्या करते हैं, फार्मिंग करते हैं। इंटेंसिव फार्मिंग में आपकी rice, wheat, maize, pulses, oil seeds, ये कुछ क्रॉप्स हैं जो कि इस टाइप की फार्मिंग में ग्रो किए जाते हैं। इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture जो है वो कहाँ पे किया जाता है, जहाँ की पॉपुलेशन जो है वो बहुत ज़्यादा थिकली यानी कि बहुत ज़्यादा होती है, और वो रीजन्स कौन से होते हैं, मानसूनल, ठीक है। तो ये था आपका आज का लेक्चर। आई होप आपको अच्छे से समझ आया होगा। Question Answer जो है वो हमने कंप्लीट कर दिए हैं, ठीक है। तो अगर कोई डाउट होगा तो आप मुझे पूछ सकते हैं, या आप कमेंट सेक्शन में भी डाल सकते हैं, तो मैं कमेंट्स देख के आपके डाउट्स क्लियर कर दूंगी। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ share करिएगा एंड चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा। Thank you and have a wonderful day.